ये आपका पहला वर्ड है एमिनेबल, आपको मुझे इसका सिनोनिम बताना है। चार ऑप्शंस हैं, फ्लेक्सिबल, रिजिड, स्टोइक या फिर स्काउंड्रल। आंसर सब लोग करिए। अच्छा, जब भी प्रेयर करते हैं आमीन, एंड में बोलते हैं ना आमीन, इसका मतलब क्या होता है कि peace, peace should be there all over, इसको हम आमीन कहते हैं। Something that is accepted happily, इसको आमीन बोलते हैं, ठीक। तो आमीन वर्ड से ही बना है एमिनेबल, यानी कि फ्रेंडली, हंसते हंसते जब हम किसी हंसते रहते हैं, जब फ्रेंडली रिलेशनशिप में होते हैं तो उसको हम एमिनेबल बोलते हैं। और एक चीज हमेशा याद रखना, कभी भी कोई भी किसी भी शब्द में एमी आ रहा है, एमी, तो उसका मतलब फ्रेंडली होता है। अब इसको याद करने का तरीका क्या है, एमी एबल, एमी केबल, एफेबल, इन सब का मतलब होता है फ्रेंडली, है ना। और यहाँ पे एमिनेबल है, एमिनेबल आमीन कब बोलते हैं, जब फ्रेंडली हम किसी चीज को एक्सेप्ट करते हैं, तो इसका मतलब एमिनेबल का ये हो गया। भाई हमें मीनिंग तो समझ में आ गया। अब इससे मिलता जुलता शब्द कौन सा है, रिजिड। रिजिड का मतलब तो होता है बड़ा जिद्दी इंसान, जो अपनी बात से टस से मस ना हो, मतलब किसी और की बात मानना तो दूर की बात है, सुने भी नहीं। यार ये आंसर नहीं हो सकता। वैसे भी एमिनेबल वर्ड पॉजिटिव है तो इसका जो आंसर है, जो सिनोनिम है, वो भी पॉजिटिव होगा। रिजिड, स्टोइक, ये सब नेगेटिव वर्ड है। Flexible is a positive word. Flexible word मतलब क्या होता है, यार ये बंदा बड़ा फ्लेक्सिबल है, जिद्दी नहीं है, इसको तुम जो कहोगे जैसे कहोगे ये मान जाएगा। यार पॉजिटिव शब्द का जो सिनोनिम है वो पॉजिटिव ही तो होगा, common sense. So flexible will be your answer. Flexible का मतलब होता है आसानी से बात मान ले, हंसते हंसते, जो अमेनेबल का मतलब होता है। रिजिड का मतलब होता है स्ट्रिक्ट, हम बात नहीं मानेंगे। स्टोइक का मतलब पता है क्या होता है, एक बंदा जो, ये वर्ड बहुत ज्यादा एग्जाम में पूछा जाता है, एक दो तीन, तीन चार तारे बना लो यहाँ पे। स्टोइक का मतलब होता है कि ऐसा बंदा जो खुशी में और दुख में एक समान हो। जैसे कि मैं राहुल हूँ, मेरा नाम राहुल है और मेरा एग्जाम क्वालिफाई हो गया, मेरे पूरी फैमिली मेंबर मेरे पास आ रहे हैं और वो बोल रहे हैं वाह राहुल कॉन्ग्रेचुलेशंस, तुम्हारा बिल्कुल एग्जाम सारा क्वालिफाई हो गया है। और मेरा रिप्लाई क्या है, मेरा रिप्लाई क्या है, अच्छा मेरा एग्जाम निकल गया, चलो यार बढ़िया है, बस। और जब मेरा एग्जाम अगर नहीं निकला, मेरे फैमिली मेंबर्स आ रहे हैं और कह रहे हैं अरे कॉन्ग्रेचुलेशंस राहुल, पार्टी, बधाई हो, तुम्हारा पेपर निकल गया, तुम्हारा पेपर निकल गया, तो मैं कह रही हूँ अच्छा निकल गया ठीक है। अब फिर दूसरी बार वो आ रहे हैं पेपर नहीं निकला, उसका जवाब भी मैं यही दे रही हूँ, पेपर नहीं निकला, अच्छा ठीक है। मतलब सुखी हो चाहे दुख सिचुएशन हो, दोनों में एक समान, इसको बोलते हैं स्टोइक, खुशी और दुख में एक समान। Scoundrel is a negative word, it's a kind of abuse. तो सारे वर्ड्स आपको याद हो गए, मोटा मोटा सारे वर्ड्स याद हो गए। आमीन, आमीन का मतलब होता है पीस, पीस का मतलब होता है जो इंसान खुशी खुशी हंसते हंसते बात एक्सेप्ट कर ले, इससे मिलता जुलता शब्द हो गया फ्लेक्सिबल। बाकी ये तीनों नेगेटिव शब्द हैं। रिजिड का मतलब जिद्दी, स्टोइक का मतलब एक ऐसा बंदा जो खुशी में और दुख में एक समान हो, और स्काउंड्रल का मतलब होता है negative word, it's also an abuse. ठीक है, सारे वर्ड सबको अच्छे से याद हो गए। नेक्स्ट वर्ड पे मूव करते हैं।
ईगोइस्ट, इसका भी आपको मुझे सिनोनिम बताना है। अब हम दूसरी स्लाइड पे आते हैं, दूसरे पांच वोकैबुलरी, एक एक साथ हम पांच पांच वोकैबुलरी टारगेट कर रहे हैं, ठीक। इसका मतलब सब लोग मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताओ क्या होगा ईगोइस्ट, और फिर उसका सिनोनिम बताओ क्या होगा। चार ऑप्शंस हैं, जल्दी से आंसर करेंगे सभी लोग। देखो ईगोइस्ट का मतलब होता है जो सेल्फ सेंटर्ड होता है, जिसको किसी और चीजों से फर्क नहीं पड़ता, मतलब कि उसको सिर्फ अपने ऊपर फर्क पड़ता है, दूसरा इंसान के बारे में वो नहीं सोचता, अपने ही ईगो में रहता है, अपनी ही बातें करता रहता है। तो ईगोइस्ट का मतलब होता है एक ऐसा बंदा जो अपने ही ईगो में धुंध हो, अपनी ही बातें करता रहे, ठीक। अब ईगो से रिलेटेड इसमें और कौन सा वर्ड है? ईगोइस्ट एक नेगेटिव शब्द है, तो इसका सिनोनिम भी नेगेटिव ही होगा। सिनोनिम मतलब एक जैसा होता है, तो अगर ईगोइस्ट एक नेगेटिव शब्द है तो इसका सिनोनिम भी एक नेगेटिव शब्द होगा। इन चारों में से नेगेटिव शब्द क्या है? इन चारों में से नेगेटिव शब्द ये दोनों है, है ना। बाकी एमिएबल तो पॉजिटिव शब्द है और कॉर्डियल भी पॉजिटिव शब्द है। कैसे? चलो मैं आपको याद करा देती हूँ। अब अभी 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 मैंने आपको बताया ना, शब्द की शुरुआत अगर एमी से हो तो इसका मतलब फ्रेंडली होता है, को से हो तो इसका भी मतलब होता है कोऑर्डिनेट, को वर्कर, मतलब एक साथ काम करना, और यू से हो तो भी इसका मतलब पॉजिटिव होता है यूनिटी, ठीक। तो एमी एमी से शुरू होता है तो भी उसका मतलब होता है मिलनसार, को से शुरू होता है तो भी उसका मतलब होता है मिलनसार, और यू से शुरू होता है तो भी उसका मतलब होता है मिलनसार, जो आपस में मिलजुल के प्यार मोहब्बत से रहते हैं लोग, ठीक। तो एमिएबल भी एक पॉजिटिव वर्ड है, फ्रेंडली, और कॉर्डियल भी मतलब होता है फ्रेंडली रिलेशन होना। ये दोनों तो हमारा आंसर नहीं हो सकता है। अब हॉस्टाइल और बोस्टर बचा। यार ईगोइस्ट मतलब जो अपनी ही बातें करता रहता है, अपने ही ईगो में रहता है। हॉस्टाइल का मतलब तो होता है लड़ाकू। मैंने आपको एक ट्रिक बताई थी हॉस्टाइल वर्ड याद करने की। हॉस्टाइल वर्ड को याद करवाया था मैंने हॉस्टल वर्ड की मदद से कि हॉस्टल में ज्यादातर लोग लोग ग्रुप बना के आपस में नेगेटिव फीलिंग पंचायत डिस्कस किया करते हैं, आपस में एक मतलब लड़ाई होती रहती है। ऐसा हमेशा एक हेल्दी इन्वायरमेंट नहीं होता है हॉस्टल में, मतलब एक दूसरे के खिलाफ षड्यंत्र भी रचा जाता है, मैं उसके कमरे में नहीं रुकूंगा, मेरी उससे नहीं बनती है। तो हॉस्टाइल मैंने वर्ड हॉस्टल से याद कराया था, लड़ाकू, ठीक। तो हॉस्टिलिटी हॉस्टाइल हो गया लड़ाकू, एमिएबल और कॉर्डियल मतलब हो गया मिलजुल के मिलनसार प्यार मोहब्बत से रहना, और बोस्टर का मतलब हो गया अपने ही ईगो में अपनी ही बातें करने रहना, मतलब हाँकना, बड़ी बड़ी हाँकना। तो ईगोइस्ट से मिलता जुलता शब्द है हमारा option number C boaster. Clear है? याद हो गए सारे शब्द बढ़िया से? कोई दिक्कत, कोई प्रॉब्लम, कोई कंफ्यूजन तो आप मेरे को खुल के बता सकते हो बिना किसी डाउट के। फिर से हमारा पांच वोकैबुलरी कवर हो चुके हैं, अभी हम दस वोकैबुलरी ऑलरेडी कर चुके हैं। अब हम बातें हैं आगे के पांच वोकैबुलरी पे। शब्द हमारा है ग्रैंडियोस, हमारा शब्द है ग्रैंडियोस, इसके चार ऑप्शन हैं और चारों ऑप्शन मेरे लिए चार अलग अलग वोकैबुलरी हैं, जो मेरा एकमात्र एजेंडा है कि मैं अपने क्लास में आपको तैयार कराऊंगी ही कराऊंगी with smile on my face. तो जल्दी से ग्रैंडियोस वर्ड का आंसर करो, क्या होगा। वैसे ग्रैंडियोस वर्ड को देख के ही बड़ी ग्रैंड वाली फीलिंग नहीं आ रही है? आप बताओ। आप देखो, अगर आप इस शब्द को देखोगे तो आपको खुद ही समझ में आ जाएगा कि इस शब्द के लिए कोई ट्रिक है ही नहीं। ग्रैंडियोस वर्ड बना है ग्रैंड से। ग्रैंड मतलब होता है वाओ, कितनी ग्रैंड जगह है, कितनी ग्रैंड प्लेस है। ग्रैंड मतलब बहुत बड़ा, ह्यूज।
तो दिस इज योर synonym. बाकी सब तो इजी है। नोबल कॉज मतलब अच्छे कॉज के लिए कुछ करना। मॉडरेट का मतलब होता है ना ज्यादा तेज और ना, मतलब जैसे मैंने बोला मुझे मॉडरेट, मॉडरेट लेवल के क्वेश्चंस करने हैं, मतलब ना ज्यादा इजी ना ज्यादा डिफिकल्ट। मॉडरेट का मतलब होता है बेसिकली बीच का, ठीक है। फिर आता है आपका टेम्परेट। और टेम्परेट का भी मतलब होता है it's related to temperate, temperature. बाकी सारे शब्द तो क्लियर हो गए। आपका पहला शब्द contrite, and I want everybody of you to give me the answer. जल्दी से कमेंट सेक्शन में सभी लोग आंसर करेंगे। आपको मीनिंग नहीं बताना है, ठीक है, आपको ऑपोजिट बताना है, याद रखना। तो कॉन्ट्राइट वर्ड का मतलब एक्चुअल में क्या होता है? शेम। कॉन्ट्राइट वर्ड का मतलब होता है गिल्ट। अब इस शब्द को चलिए याद करते हैं किस तरीके से। कॉन्ट्राइट वर्ड हम याद करेंगे कॉन्ट्रैक्ट वर्ड की मदद से। कॉन्ट्रैक्ट को तोड़ने वाले लोग हमेशा एक गिल्ट में, एक शेम में रहते हैं। और ये चीज मैं आपको कह नहीं रही हूँ याद करो याद करो, मुझे खुद बताओ, मतलब मेरे संग पढ़ने के टाइम पे ना थोड़ा रिलैक्स होके पढ़ा करो। आप बताओ, अगर कभी किसी ने लाइफ में किसी का कॉन्ट्रैक्ट तोड़ा है तो क्या वो खुशी में रहेगा या फिर उसके अंदर एक फीलिंग होगी कि हाँ अ, मेरे अंदर गिल्ट की फीलिंग है, शेम की फीलिंग है। आप मुझे बताओ, अगर कभी ने कभी भी किसी ने कभी भी कॉन्ट्रैक्ट तोड़ा होगा तो क्या उसके अंदर गिल्ट और शेम की फीलिंग नहीं होगी? बिल्कुल होगी। तो कॉन्ट्रैक्ट तोड़ने वाला कॉन्ट्राइट होता है, उसके अंदर शेम और गिल्ट की फीलिंग होती है। तो ये हमारा बन गया गिल्ट शेम कॉन्ट्राइट से, ठीक। गिल्ट हो गया, शेम हो गया, ठीक है। तो इसका सिनोनिम हो गया गिल्ट, अशेम्ड, ये सारे इसके सिनोनिम हो गए। अपोलोजाइज करने का मतलब तो होता है सॉरी बोलना, ठीक है, सॉरी बोलना किसी को, इसका मतलब होता है अपोलोजाइज करना अच्छे टर्म्स में। जैसे हम लोग कहते थे ना I am sorry, I am sorry को आप बोलते हो आई, आई अपोलोजाइज, ऐसे बोलते हो।